स्टार प्लस के ऐतिहासिक शो चंद्र-नंदिनी में चंद और नंदिनी के बाद अब धीरे धीरे धर्मा और बिंदुसार के प्यार की कहानी आगे बढ़ रही है और दोनों का प्यार एक ऐसे अंजाम पर पहुंचने वाला है जहां धर्मा मौर्य वंश का सम्राट देगी। बिंदुसार को एक ऐसा बेटा देगी जो आगे चलकर राजगद्दी पर बैठेगा। एक ऐसा बेटा को जन्म देगी जो मौर्य वंश का सबसे ज़्यादा विस्तार करेगा, जो मौर्य वंश का सबसे प्रतापी राजा कहलाएगा, जो चंद्रगुप्त से भी ज़्यादा प्रसिद्ध होगा। हालांकि उसके लिए राजा बनने का सफ़र आसान नहीं होगा, लेकिन वो वीर सम्राट हजार चुनौतियों से लड़ते हुए मौर्य वंश की गद्दी संभालेगा। कैसे होगा ये मुमकिन, आखिर किस आधार पर इतनी बड़ी बात कही जा रही है? तो आपको बता दें कि मगध महल के सबसे बड़े पुरोहित ने धर्मा के हाथों की लकीरों को देखकर इस तरह की भविष्यवाणी की है। ये बात उस समय की है जब हेलना राजपुरोहित के साथ होती है, तभी चारुमती और धर्मा उनसे मिलने आती है, जिसके बाद हेलना के कहने पर पुरोहित दोनों राजकुमारियों का हाथ देखते हैं। सबसे पहले चारुमती का हाथ देखते हैं और उसे बताते हैं कि वो बिंदुसार के पहले बेटे को जन्म देगी, जिसके बाद चारुमती और हेलना बेहद खुश हो जाती हैं। लेकिन अगले ही पल पुरोहित धर्मा के हस्तलेखा को देखकर ये जब कहते हैं कि उन्होंने आज तक ऐसी लकीरें किसी के हाथों में नहीं देखी, तो सभी चौंक जाते हैं। फिर पुरोहित भविष्यवाणी करते हैं कि धर्मा दो बच्चों को जन्म देगी, जिसमें से एक मौर्य वंश का प्रतापी राजा बनेगा तो दूसरा सबसे बड़ा ज्ञानी, सबसे बड़ा पंडित बनेगा। अब आने वाले एपिसोड में ये देखना काफ़ी अहम होगा कि राजपुरोहित की इस भविष्यवाणी के बाद मगध महल की फिजा क्या होती है। न्यूज़ रूम से तस्कीन हुसैन की रिपोर्ट। और अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Hindi Dawk.